हाय एवरीवन, आज हम लोग विटामिन के सीरीज में vitamin k के बारे में जानेंगे। ये भी एक फैट सोलुबल विटामिन है। चार विटामिन जो फैट सोलुबल है, vitamin A, D, E and K. इसमें से तीन विटामिन के बारे में हम लोग जान चुके हैं, vitamin A, D, E and E के तीन गो के बारे में। अगर नहीं देखें आप लोग वीडियो तो आप लोग इसे सर्च करके देख लीजिए मेरे चैनल पर। और आज हम लोग जानेंगे vitamin k के बारे में। Vitamin k जो है दो तरह का होता है, K one and K two. K one जो होता है इसका केमिकल नेम phylloquinone है और के टू का नाम मीना क्यूनॉन है। के वन जो है हमें प्लांट सोर्सेज से मिलता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स से, पालक, साग, साग हर तरह के साग में पाया जाता है ये, और फ्रूट्स से मिलता है और अन्य सोर्सेज में भी पाए जाते हैं के वन, मतलब कि हम लोग इसे बाहर से लेते हैं। और के टू जो है, के टू को भी बाहर से लेते हैं, लेकिन एनिमल सोर्स है, खास करके मिल्क से। काउज मिल्क में जो है ना, मदर्स के मिल्क से भी, जो ह्यूमन मिल्क जिसको कहिए, उससे भी ज़्यादा vitamin k पाया जाता है। और जो एनिमल सोर्स है उससे हम लोग के टू ही मिलता है। और एक चीज़ और जानिए यहाँ पर जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जो हमारे पेट में बैक्टीरियाज रहते हैं, गट फ्लोरा जिसको कहिए, गुड बैक्टीरिया, वो भी हमारा के टू बना देता है। इंटेस्टाइन में, हमारी छोटी आंत में जो है ना, ये के टू बना देता है। बाहर से लेने का ज़रूरत नहीं भी पड़ सकता है हम लोगों को, अगर हमारा बैक्टीरिया जो है गुड बैक्टीरिया, ये अगर ठीक ठाक कंडीशन में है, ठीक है। बैक्टीरिया इसलिए कितना इम्पोर्टेंट है ये समझ गए आप लोग। हम पहले भी कहते आ रहे हैं कि पेट का में बैक्टीरिया जो गुड बैक्टीरिया है वो हमेशा रहना चाहिए, और अच्छे पचासी परसेंट के आसपास गुड बैक्टीरिया ही रहना चाहिए, पंद्रह परसेंट बैड बैक्टीरिया वाला रहता है तो ठीक है। इस यही लेवल जब घटता है तो पेट में भी गड़बड़ होने लगता है, शरीर में भी बहुत सारे गड़बड़ियाँ होने लगती है, ठीक है। तो के टू जो है हमारे शरीर में बनता है इंटेस्टाइन में। और जिस तरह से लीवर में विटामिन ए स्टोर्ड रहता था, उसी तरह से ये भी स्टोर्ड रहता है लीवर में, ठीक है, vitamin k. अच्छा, अब इसका फंक्शंस क्या है? फंक्शन जो है इसका मेन फंक्शन जो है और जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वो है फॉर्मेशन ऑफ कोगुलेशन फैक्टर। अब कोगुलेशन फैक्टर क्या है? कोगुलेशन मतलब होता है रक्त का जम जाना, खून का थक्का जमना। तो अगर vitamin k नहीं रहेगा ना तो हमारा, हम लोगों का शरीर में कहीं कुछ कट जाएगा तो खून बहते चला जाएगा। तो कोगुलेशन बारह गो फैक्टर होता है खून जमने में, खून बहता है तो खून खून में ही रहता है। बारह फैक्टर जो कि खून जैसे ही हवा के कांटेक्ट में आता है वो थक्का जमाने लगता है और कुछ ही देर में हम लोगों का खून बहने से रुक जाता हुआ। ये देखे होंगे आप लोग कि खून कहीं से कट गया, छिला गया, कोई इंजरी हुआ तो थोड़ा देर ही खून बहता है, फिर बाद में रुक जाता है, अगर आर्टरीज नहीं कटा हुआ हो तो। ठीक है, तो उसी में से एक चीज़ ये प्रोथ्रोम्बिन बनाता है जो कि ब्लड कोगुलेशन फैक्टर में बनाता है और ये लीवर में बनाता है। vitamin k जो है लीवर में प्रोथ्रोम्बिन बनाता है और कुछ अदर कोगुलेटिंग फैक्टर्स को भी बनाता है। बारह को कोगुलेशन फैक्टर्स जो है खून से थक्का जम, खून का थक्का जमा देने वाला, उसमें से एक है प्रोथ्रोम्बिन। हम लोग टेस्ट भी कराया करते हैं प्रोथ्रोम्बिन लेवल का, है ना। अगर कम रहता है तो ये समझा जाता है कि ब्लड क्लॉट देरी से करेगा, bleeding time, clotting time, bleeding time भी ज़्यादा होगा, खून ज़्यादा देर तक बहेगा भी और थक्का भी बहुत देर में जमेगा जमेगा। ठीक है, तो ये इसका मेन फंक्शन है। तो कमी हो जाएगा तो क्या होगा, तो खून जमेगा ही नहीं, ये तो इसका वही एक रोग होता है इससे, vitamin k से। ठीक है, अब इसका दूसरा फंक्शन जो है स्ट्रेंथेन बोन एंड मसल्स। ठीक है, ताकत देता है और उसके ग्रोथ में मदद करता है। ठीक है, vitamin k मसल्स और बोन में। तो अगर vitamin k की कमी हो जाएगी तो बोन जो है और मसल्स जो है हम लोगों का कमज़ोर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि हम लोगों ने पहले भी जाना कि विटामिन ए भी बोन पर काम कर रहा है, डी भी बोन पर काम कर रहा है और के भी काम कर रहा है। ठीक है, मसल्स पर भी तो काम करता है, विटामिन ई काम कर रहा था तो वो देख रहे देखे थे कि उसमें ब्लड फ्लो इंक्रीज करता है तो उस तरह से वो ताकत बढ़ाता है, स्टेमिना बढ़ा देता है। अब लेकिन ये किस तरह से काम करता है vitamin k बोन पर खास करके? विटामिन ए भी कर रहा है तो विटामिन ए और के जो है ना हड्डी में ओस्टियोब्लास्टिंग और ओस्टियोक्लास्टिंग क्लास्टिंग, ये दो प्रक्रिया जो है जीवन पर्यंत चलते रहती है। मतलब कि ओस्टियोब्लास्टिंग का मतलब हो गया खून बनने की प्रक्रिया, सॉरी ब्लड के सेल्स, बोन के सेल्स को बनने की, नए नए बोन्स बनने की प्रक्रिया है ना, बोन सेल्स बनने की प्रक्रिया को को ओस्टियोब्लास्टिंग कहते हैं और पुराने बोन के सेल्स को डिस्ट्रॉय हो जाने की प्रक्रिया को ओस्टियोक्लास्टिंग कहते हैं। तो ये बनने की प्रक्रिया और उसको डिस्ट्रॉय होने की प्रक्रिया दोनों हमेशा चलते रहता है और ये दोनों को नियंत्रण करता है विटामिन ए एंड के। ठीक है, विटामिन डी का यहाँ पर रोल नहीं रहता।
विटामिन डी का क्या रोल है बोन में, वो तो पहले विटामिन डी वाला वीडियो में बतलाए ही थे, यहाँ भी जान जाइए कि उसमें ये विटामिन डी जो है बोन में मिनरलाइजेशन करता है, कैल्शियम और फास्फोरस का डिपॉजिट करके बोन को स्ट्रांग बनाता है, ठीक है। लेकिन ये जो है विटामिन ए एंड के उसकी संख्या को बढ़ाता है, ठीक है, ऑस्टियोब्लास्टिंग करता है। अगर विटामिन ए और के घट जाएगा तो ऑस्टियोब्लास्टिंग घट जाएगा, मतलब नए नए बोन बोन सेल्स बनने की प्रक्रिया घट जाएगी और पुराने पुराने सेल्स जो है जो डिस्ट्रॉय होने लगेंगे हमारे बोन में, और इससे हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी और उसका ग्रोथ मतलब कि बोन बोन लंबा कम होगा, मोटा कम होने लगेगा, ठीक है। अब विटामिन डी के कमी हो जाएगा तो क्या होगा, बोन लचीला हो जाएगा, ठीक है। अगर विटामिन ए रहा, के भी रहा तो संख वो तो बढ़ते रहेगा, ठीक है, बोन बढ़ते साइज में बढ़ते रहेगा, और डी घट गया तो क्या होगा, बोन लचीला हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका फंक्शन क्या है, बोन में मिनरलाइजेशन करता है, कैल्शियम फास्फोरस डिपॉजिट करके उसको स्ट्रांग बनाता है, ठीक है। तो अगर डी रहा, ए एंड के रहा नहीं रहा तो बोन तो स्ट्रांग रहेगा लेकिन उसका ग्रोथ नहीं होगा। हालांकि और भी फैक्टर्स है, हार्मोन का भी बहुत बड़ा रोल होता है इसमें, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें और जानिए। जब हम लोग का ये जो छोटा बच्चा पैदा लेता है, इन्फेंट्स, नवजात शिशु, उसमें vitamin k की कमी हो जाती है। बच्चे हड़बड़ा जाते हैं लोग, बोला जाता है तो कि vitamin k कम है। अगर टेस्ट करा लिया जाए अगर कम निकलता है तो क्यों होता है? सबसे पहला बात कि जब बच्चा पैदा लेता है तो उसमें लीवर जो है हाई उस टाइम काफ़ी एक्टिव रहता है, ठीक है। माँ के पेट में जानते ही हैं लीवर ही खून बनाता है, तो वो फिर बच्चा जैसे ही पैदा लेता है तो लीवर जो है खूब हाइपर एक्टिव रहता है। तो उस और पेट में जो बैक्टीरिया है वो उतना अच्छे से स्टेबलाइज नहीं हुआ रहता, ठीक है। vitamin k टू जो है वो कहाँ बन रहा है, गट फ्लोरा में बन रहा है, हमारे पेट के बैक्टीरिया जो उसको बना रहे हैं। तो अभी तो बच्चा पैदा ही लिया, उसमें बैक्टीरिया स्टेबलाइज नहीं होता है तो और वो के टू नहीं बना पाता। इसलिए कभी कभार बच्चों को, छोटे नवजात बच्चों को vitamin k टू का इंजेक्शन भी दिया जाता है, वो डॉक्टरों के सलाह पर, ठीक है। और उस टाइम हमारा जो लीवर है उतना ज़्यादा स्टोरेज भी नहीं रखता है vitamin k का, ठीक है। तो इन्फेंटाइल जॉन्डिस जो होता है, बच्चा में जो जॉन्डिस भी होता है, सबको होता है लगभग, क्योंकि माँ का जो सेल होता है डिस्ट्रॉय होने लगता है, डिस्ट्रॉय होने में सीरम बिलीरुबिन बढ़ जाता है, तो वो जो है उस टाइम लीवर भी जो है हाइपर एक्टिव रहता है समझिए, ठीक है, इसलिए उसमें प्रोथ्रोम्बिन का जो स्टोरेज है वो बहुत कम रहता है। तो ये जो दो फैक्टर मिल करके नवजात शिशुओं में vitamin k की कमी की हो रहते हैं। एक चीज़ यहाँ पर और जानिए, vitamin k के कमी होने का कारण, हम लोगों को या तो कभी रोग हो गया वैसा इन्फेक्शन जिसमें एंटीबायोटिक चलाना पड़ गया, या हम लोग को आदत भी हो गया बिना डॉक्टर के सलाह से जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ भी एंटीबायोटिक्स खाए हुए रहते हैं, ज़रूरत है तो है ही, लेकिन वो बिना ज़रूरत के भी खा लिया करते हैं। तो उस कंडीशन में पेट का बैक्टीरिया जो है मर जाते हैं, अच्छे बैक्टीरिया भी मर जाते हैं, देख ही रहे हैं हम लोग। तो वो जो है उस टाइम भी बैक्टीरिया ही नहीं रहेंगे तो vitamin k टू का टेम्पोररी डिफिशियंसी हो जाता है हम लोगों को। लेकिन अगर वही कभी कभी लंबा विटामिन चल जाता है ना, एंटीबायोटिक्स चल जाता है, तो वो लंबे टाइम के लिए भी कमी हो जाता है vitamin k टू, के टू का, के का। तो के टू का इंजेक्शन भी आता है, वो पड़ता है हम लोगों को, क्योंकि बैक्टीरिया अगर हम लोग खा लेंगे, जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाए, मिल्क पिए और भी चीज़ें खाएँ, तो वो तो पेट में बैक्टीरिया है नहीं, वो बनाएगा ही नहीं, और हो सकता है कि पेट गड़बड़ रहा है तो एब्जॉर्ब भी नहीं होगा। अच्छा, लीवर डिसऑर्डर में भी इसका कमी हो जाता है। पहले ये देख लीजिए, ये जो है तो वो एंटीबायोटिक खाने से पेट बैक्टीरिया मर गया तो केटू नहीं बना, तो वो टेम्पोररी होता है। अगर हम लोग फिर से अगर गुड बैक्टीरिया खाने लगे, या बाज़ार से भी आता, में भी आता है बना बनाया प्री प्रोबायोटिक्स, अगर वो खा लिए तो, और या अगर दही मट्ठा खाए लस्सी, तो उससे भी, उसमें भी गुड बैक्टीरियाज रहते हैं, तो उस फिर हमारा जो गट फ्लोरा जो है ठीक हो जाता है और फिर से vitamin k बनाने लग जाता है। तो vitamin k के बारे में ये थी जानकारी। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर हम लोगों को, अगर मेरा वीडियो ठीक लग रहा हो, इससे ऐसा लगता हो कि हम लोगों को कुछ नॉलेज मिलता है, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।